जब रुजल बॉर्न हुआ तभी वो एकदम नॉर्मल था, मीन्स बर्थ क्राई वगैरह सब नॉर्मल था। लेकिन छः सात महीने का हुआ तभी हमारे घर में ऐसे लगा कि इसमें थोड़ा सुनने में प्रॉब्लम हो रहा है। फिर हम लोग हमारे यहाँ पे लोकल ईएनटी सर्जन है, उनके पास गए। उन्होंने कहा मे बी हियरिंग लॉस में कुछ प्रॉब्लम है। तो हम लोगों को जब ये उन्होंने कहा ट्वेल्व मंथ्स का हो जाएगा तो आप बेरा टेस्ट करवाओ। तो हम तुरंत बेरा टेस्ट करवाया और उसी दिन डॉक्टर कीर्तने का इवनिंग में हम लोगों को अपॉइंटमेंट मिला। तो डॉक्टर कीर्तने ने हम लोगों को बताया कि आपके बच्चे का पूरा हेयरिंग पूरा डेफनेस है, तो 120 डेसिबल डिग्री तो, तो आपको उसको सर्जरी इम्प्लांट करवाना पड़ेगा। लेकिन उसके पहले हेयरिंग स्पीच थेरेपी होता है, हेयरिंग एड लगा के, वो आपको थ्री मंथ्स करवाना पड़ेगा। फिर हम लोगों ने वो थ्री मंथ्स का करवाया। फिर हम लोग उसमें हम लोगों को इतना रिजल्ट नहीं मिला, तो फिर हम लोगों ने जाके सोचा कि नहीं, अभी हमें इम्प्लांट के लिए जाना ही है। तो फिर हम लोगों ने फर्स्ट इम्प्लांट इसका अगस्त में करवाया, जब ये एटीन मंथ्स का था। तो उसके बाद जो रिजल्ट्स आए, अब टू थ्री मंथ्स के बाद वो थोड़ा थोड़ा बोलना स्टार्ट में शुरू हो गया, वर्ड्स बोलने लगा। फिर जैसे जैसे बड़ा हो गया उसके सेंटेंसेस आने लगे। फिर हम लोगों को बायलैटरल इम्प्लांट्स के बारे में पता चला कि उसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं। फिर हम जो जब हम लोगों ने बायलैटरल इम्प्लांट्स करवाया, उसके बाद तो ये बहुत ही अच्छा करने लगे। मीन्स सब एकेडमिक्स में भी, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में, सब में अच्छा कर रहा है। Because that day we met to that Manisha Suru, तो उन्होंने हमें एडवाइस किया कि नहीं, डॉक्टर मिलिंद कीर्तने सबसे बेस्ट एशिया में नंबर वन डॉक्टर है, जिन्होंने 800 से ज़्यादा तभी इम्प्लांट्स किए हुए थे। तो हम लोगों ने सोचा कि हमें इसका ऑपरेशन बेस्ट डॉक्टर से ही करवाना है, इसलिए फिर हम लोगों ने डॉक्टर मिलिंद कीर्तने को ही ये किया।
As a parents, it was quite difficult that my child is uh, the, not able to hear.
लेकिन फिर हम उस चीज़ को लेके नहीं बैठे कि अपना बच्चा ऐसा है, क्या होगा क्या होगा। हम लोग बहुत उसके आगे गए।
And when we met uh, Dr. Kirtane, he literally explained us in simple language that these are the problems and maybe that cochlea mass that is not working. He is not having any illness, यानी as such उसको कुछ भी बीमारी नहीं है, कुछ नहीं है, बट लेकिन वो जो कॉक्लिया का मास है उसमें से उसको आवाज़ नहीं जा रहा है, वो ब्रेन स्टेम तक नहीं पहुंच रहा है और उसको सुनाई नहीं दे रहा है। तो immediate effect what I asked was then what to do further, and literally he explained us about cochlear implant, और हम लोगों ने cochlear implant, but it was very much difficult कि मेरे पेरेंट्स को अभी मैं जाके कैसे समझाऊं। उनका ये था कि ऑपरेशन करने के बाद वो सुनेगा कि नहीं, कितना सुनेगा। तो मैंने उनको वो भी समझाया कि ज़रूरी नहीं है कि ऑपरेशन करने के तुरंत दूसरे दिन ही बाद वो सुनेगा या बोलेगा, क्योंकि जब तक आपके कान पे आवाज़ नहीं पड़ती, आपके इधर जो स्पीच सेंटर है वो डेवलप नहीं होता। तो जैसे जैसे वो सुनते जाएगा, उसका थेरेपी होते जाएगा, उसके बाद वो बोलना भी सीख जाएगा। And I don't have word To describe that golden day, that golden moment when the first, first, when that sound of ringing bell after switch on, they just, it was very soft sound, but he was shocked to listen and he was just somewhat scared. That time I had tears in my eyes. But as time passed, he was able to speak all the words. He was able to form uh, phrases in English. In every, in every child there is one speciality. And as a parents, you have a duty to catch that speciality and you have to send them in that paths. Means uh, actually the Rujal uh, from age of 5 is playing cricket. Last month only we had a, the friendly match with Brett Lee, and on the last ball of Brett Lee's bowling, he smashed a boundary. Actually, Brett Lee was also shocked to see this young kid, just 8 years old, so his passion for cricket. So he also described me that you please get him forward and get him the proper coaching to send him for international cricket. When I heard the coaching for international cricket, this such a bilateral implant child can play international cricket, he said, of course, why not? Now your child is totally normal. You please, Dr. Jain, you go ahead and take your path and don't feel. Now, now I am so proud that my child is totally normal, totally normal. And I will always, always try to the convince all the parents who are having such type of kids that you please, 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 as early as possible, if you have any, any doubt about their hearing, please consult your ENT surgeon. Please go for CT scan, please go for MRI, please don't waste.